ओम नमः शिवाय। नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे चैनल भक्ति ज्ञान में। दोस्तों, आज मैं आपको शिव महापुराण की कथा का श्रवण करा रहा हूँ। आप सभी भक्तजन इस कथा को श्रद्धा पूर्वक मन लगाकर सुने। भगवान शिव जी आप सभी की मनोकामना पूर्ण करेंगे और आप सभी के कष्टों को हर लेंगे। ब्रह्मा जी ने कहा, हे नारद, इस दशा को देख हिमाचल के परिवार के सब लोग तथा नगर निवासी अत्यंत व्याकुल हुए। देवता भी आपस में यह कहने लगे कि क्या करते हुए यह क्या हो गया। तब सब स्त्री पुरुषों ने भगवान सदाशिव का ध्यान धरकर इस प्रकार प्रार्थना की, हे प्रभु, आपने जो कुछ किया वह सब लोगों के लिए शुभ हो। गिरजा भी बहुत उदास होकर शिवजी का स्मरण करने लगी। उस समय गिरजा की चिंता को देखकर शिवजी ने सप्तऋषियों को स्मरण किया। शिवजी की आज्ञा का पालन करने के लिए वे शीघ्र ही आ पहुंचे। वे अपने संपूर्ण शरीर पर भस्म लगाए थे तथा हाथों में माला लिए थे। वे अपने मुख से शिव शिव उच्चारण कर रहे थे। उन्होंने आते ही शिवजी को प्रणाम किया। तदुपरांत हाथ जोड़कर प्रार्थना करते हुए बोले, हे प्रभु, आप हमें क्या आज्ञा देते हैं? यह सुनकर शिवजी ने उत्तर दिया, हे ऋषियों, तारक दैत्य के संहार के निमित्त हमने गिरजा के साथ विवाह करने का निश्चय किया है। अब वह समय निकट है। अस्तु तुम हिमाचल के निकट जाकर उनसे तथा उनकी स्त्री से हमारे विवाह के लिए कहो। हे नारद, यह सुनकर सप्तऋषि अत्यंत प्रसन्न हो परस्पर यह कहने लगे कि हमारे भाग्य धन्य हैं जो सृष्टि का उपकार करने के निमित्त शिवजी अपने विवाह का संदेश पहुंचाने के लिए हमें हिमाचल के पास भेज रहे हैं। इस प्रकार वह कहकर वे हिमाचल के समीप जा पहुंचे। हिमाचल ने उन्हें दंडवत प्रणाम करने के उपरांत आने का कारण पूछा। उस समय सप्तऋषियों ने उत्तर दिया, हे हिमाचल, शिवजी संपूर्ण सृष्टि के पिता हैं और गिरजा सबकी माता हैं। संसार के कल्याण करने के निमित्त शिवजी गिरजा के साथ विवाह करना चाहते हैं। अस्तु तुम गिरजा का विवाह शिवजी के साथ कर दो। इस संबंध में ब्रह्मा जी ने शिवजी से बड़ी प्रार्थना की थी तथा गिरजा ने भी कठिन तपस्या करके उन्हें प्रसन्न किया है। तभी शिवजी यह विवाह करने को प्रस्तुत हुए हैं। जिस समय सप्तऋषि हिमाचल से इस प्रकार की बातें कर रहे थे, उसी समय अगस्त ऋषि की पत्नी लोपामुद्रा तथा वशिष्ठ मुनि की पत्नी अरुंधति भी मैना के समीप जा पहुंची। उन्होंने देखा कि मैना महामलिन वस्त्र पहने अत्यंत दुखी हो कोप भवन के भीतर पृथ्वी पर पड़ी हुई है। यह देखकर उन्होंने मैना से कहा, हे मैना, तुम उठकर हमारी बात सुनो। ऋषि पत्नियों को देखकर मैना तुरंत उठ बैठी और बोली, मेरे धन्य भाग हैं जो आपने यहाँ पधार कर मेरे ऊपर कृपा की। आप मुझे कोई आज्ञा प्रदान करें की कृपा करें।
यह सुनकर अरुंधति ने कहा, हे मैना, देखो हिमाचल गिरजा का विवाह शिवजी के साथ करना चाहते हैं। तुम इससे अप्रसन्न क्यों हो? क्या तुम शिवजी को नहीं पहचानती कि वे तीनों लोकों के स्वामी और सबसे श्रेष्ठ हैं? इस प्रकार शिव जी की महिमा का बहुत कुछ वर्णन करने के उपरांत दोनों ऋषि पत्नियां मैना को साथ ले हिमाचल की सभा में जा पहुंची। वहां पहुंचकर मैना ने सप्तऋषियों को प्रणाम किया। फिर वह अपने पति के चरणों का ध्यान धरती हुई अरुंधति के समीप बैठ गईं। उस समय सप्तऋषियों ने हिमाचल से इस प्रकार कहा। सप्तऋषियों ने कहा, हे हिमाचल, तुम्हें उचित है कि अब तुम अपनी बुद्धि को स्थिर कर शिव जी के साथ गिरजा का विवाह कर दो। शिव जी को अपना जमाता बनाकर तुम सर्वश्रेष्ठ पद को प्राप्त करोगे। देखो, इस संसार में तारक नामक दैत्य अत्यंत उपद्रव कर रहा है। उसका वध करने के निमित्त ही शिवजी ने विवाह करना स्वीकार किया है। अस्तु, तुम देवताओं का कार्य पूरा करने के लिए इस कार्य में विलंब ना करो। यह सुनकर हिमाचल ने हाथ जोड़कर उत्तर दिया, हे ऋषियों, मैं आपसे एक बात पूछना चाहता हूँ कि वे संसार से विरक्त, वनवासी, अवधूत तथा अशुभ वेशधारी हैं। भला मैं ऐसे व्यक्ति के साथ अपनी कन्या का विवाह कैसे कर दूं? इस प्रकार के वर को कन्यादान करने से पिता नरकगामी होता है, क्योंकि विवाह मैत्री और बैर बराबर बालों से ही करना चाहिए। इसलिए मैं शिवजी के साथ अपनी कन्या का विवाह नहीं करना चाहता। हिमाचल की बात सुनकर अरुंधति ने उत्तर दिया, हे राजन, वेद के अनुसार तीन प्रकार के वचन होते हैं। एक ऐसा होता है जिसको सुनने में ऊपर से तो आनंद होता है, परंतु वास्तव में वह आनंद का नाश करने वाला होता है। दूसरे प्रकार का वचन सुनने से भी अमृत के समान होता है और उसका अंत भी शुभ होता है। तीसरे प्रकार का वचन सत्य धर्म से विभूषित होता है। अस्तु, हम बीच वाले वचन का आश्रय लेकर तुम्हें समझाती हैं कि शिवजी संपूर्ण संसार के राजा तथा सबके स्वामी हैं। वे निर्गुण तथा सगुण दोनों रूप वाले हैं। कुबेर के समान धनपति उनके सेवक हैं। ब्रह्मा, विष्णु तथा हर उन्हीं के तीनों गुणों द्वारा उत्पन्न हुए हैं। ब्रह्मा जी बोले, हे नारद, अरुंधति ने पुनः कहा, हे राजन, गिरजा तो सनातन काल से शिवजी की शक्ति है, अतः उन्हें उचित है कि तुम गिरजा का विवाह शिवजी के साथ कर दो। ऐसा करने से तीनों लोकों में तुम्हें यश प्राप्त होगा तथा संपूर्ण देवता तुम्हारे वशीभूत हो जाएंगे। यदि तुमने ऐसा नहीं किया तो भी यह निश्चय रखो कि गिरजा तो शिवजी को अवश्य प्राप्त करेंगे ही, तुम्हें व्यर्थ ही संताप उठाना पड़ेगा। जिस प्रकार राजा अनरण्य ने अपनी कन्या का विवाह ब्राह्मण के साथ करके अपने वंश की रक्षा की, उसी प्रकार तुम्हें भी उचित है कि तुम गिरजा का विवाह शिवजी के साथ करके अपने कुल की रक्षा कर लो। यह सुनकर हिमाचल ने कहा, आप मुझसे राजा अनरण्य की कथा कहने की कृपा करें। यह सुनकर वशिष्ठ जी ने उत्तर दिया, हे हिमाचल, वेद चंद्र नामक चौदहवें मनु की सोलहवीं पीढ़ी में अनरण्य नामक राजा उत्पन्न हुआ था।
वह मंगलारण्यम राजा की भांति प्रजा का पालन करने वाला तथा राज सिंहासन पर बैठकर नीति पूर्वक राज करने वाला था। उसके साथ पुत्र तथा एक पुत्री उत्पन्न हुई। पुत्री का नाम पद्मा था। वह पुत्री राजा तथा रानी को प्राणों से भी अधिक प्रिय थी। जब उसकी अवस्था विवाह के योग्य हुई, तब राजा उसके लिए पति की खोज करने लगे। इतने में पिप्पलाद मुनि ने अपने आश्रम को जाते वन समय वन में देखा कि एक गंधर्व अपनी स्त्री से विहार कर रहा है। मुनि भी यह देखकर काम के वशीभूत होकर स्त्री से भोग की इच्छा करने लगे। तभी मुनि ने पुष्प भद्रा नदी के तट पर पद्मा को देख सबसे पूछा कि यह किसकी कन्या है। लोगों ने बताया कि यह राजा अनरण्य की पुत्री है। यह सुनकर मुनि स्नान तथा पूजन कर राजा के पास गए और काम बस होकर उनसे उनकी पुत्री को मांगा, परंतु राजा चुप रहे, उन्होंने कोई उत्तर नहीं दिया। तब मुनि ने क्रोधित होकर कहा कि तू हमको लड़की नहीं देता तथा चुप बैठा हुआ है। हमारे पास वह विद्या है जिससे हम इसी समय तुझे जलाकर भस्म किए देते हैं। मुनि के ऐसे क्रोधपूर्ण वचन सुनकर राजा स्त्री पुत्र तथा भृत्यों सहित आश्चर्यचकित होकर रोने लगा। उस समय एक बुद्धिमान पंडित ने राजा से कहा, हे राजन, अब आपको यही उचित है कि अपनी पुत्री मुनि को दे दें और इस प्रकार मुनि के क्रोध से अपने कुल को जलने से बचावें। तब राजा ने पंडित की बात मानकर अपने कुल की रक्षा के लिए पुत्री मुनि को दे दी। इसलिए हे हिमाचल, तुमको भी यही करना चाहिए। अब विवाह के शुभ मुहूर्त को केवल सात दिन शेष रह गए हैं। उस दिन मृगशिरा नक्षत्र, चंद्रवार, उत्तम योग करण तथा केंद्र के शुभ ग्रह हैं। उसी समय लग्न का स्वामी अपने स्थान पर आएगा। यही अति उत्तम मुहूर्त होगा। उस दिन तुम गिरजा का विवाह शिव के साथ कर दो। इस प्रकार समझाते हुए सप्तऋषि तीन दिन तक वहां ठहरे। तब हिमाचल ने उनकी बात मानकर चौथे दिन लग्न लिखाया। उसे लेकर सप्तऋषि शिव के पास गए। ब्रह्मा जी ने कहा, हे नारद, सप्तऋषियों ने शिव जी के पास जाकर संपूर्ण वृतांत कह सुनाया। शिव जी बोले, हे ऋषियों, तुमने यह काम अच्छा किया। तुम भी अपने शिष्यों सहित हमारे विवाह में अवश्य उपस्थित होना। यह सुनकर सप्तऋषि प्रसन्न होकर वहां से विदा हुए। हे नारद, इसके पश्चात शिव जी ने तुमको स्मरण किया। तुम वहां तुरंत प्रसन्नता पूर्वक पहुंचे। तुमने शिव जी की हाथ जोड़कर स्तुति एवं विनती की और कहा कि मेरा यह सौभाग्य है जो आपने मुझे स्मरण किया। अब आप मुझ सेवक को आज्ञा दीजिए। उस समय शिवजी ने संसार की रीति के अनुसार कहा, हे नारद, गिरजा ने हमारी बड़ी आराधना की है। हमने प्रेम के वश होकर उसे अपने साथ विवाह करने का वर दे दिया है। अब तुम हमारी ओर से समस्त देवताओं को निमंत्रण दो।
उन सबको यह बात भली भांति समझा देना कि जो हमारी बारात में सम्मिलित ना होगा वह हमारा प्यारा ना होगा। तुम यह सुनकर तुरंत चल दिए। सर्वप्रथम तुम विष्णु जी के पास तथा इसी प्रकार सनकादिक भृगु आदि के समीप पहुँचे। तुमने सबको शिवजी का संदेश कह सुनाया और सबने अत्यंत प्रसन्नता के साथ उसे स्वीकार किया। हे नारद, इस प्रकार तीनों लोकों में कोई ऐसा स्थान शेष नहीं रहा जहाँ तुमने शिव की ओर से जाकर निमंत्रण न पहुँचाया हो। सबको निमंत्रण देने के पश्चात तुम शिवजी के पास लौट आए और उनकी स्तुति करते हुए बोले, हे महाराज, आपके निमंत्रण को ब्रह्मा, विष्णु एवं संपूर्ण सृष्टि ने बड़ी प्रसन्नता के साथ स्वीकार किया है। इसके पश्चात तुम शिव की आज्ञा से वहीं रह गए। नियत समय पर ब्रह्मा, विष्णु, सनकादिक, लोकपाल, इंद्र आदि, गणपति, अग्नि, धर्मराज, वरुण, कुबेर, पवन, ईशान, दिक्पाल, सूर्य, चंद्रमा, हिंगुलाज, ज्वालामुखी आदि देवी देवता तथा मुनि कैलाश में अपनी समस्त सामग्री, परिवार, स्त्री, गण, सेना तथा सभासदों को लेकर आए और अपने पद के अनुकूल बैठे। विष्णु तथा मैं शुभ लग्न पर शिवजी के पास आए तथा प्रणाम के पश्चात उनसे बोले, हे प्रभु, अब तो चलने का समय आ गया है। ब्रह्मा जी बोले, हे नारद, शिवजी ने उसी समय बारात की तैयारी की आज्ञा दी। उनके आदेशानुसार सब अपने को वस्त्राभूषणों से भूषित करने लगे। चारों ओर ध्वजा, पताका, चवर आदि शुभ सामग्री स्थापित हुई। देवताओं की पत्नियां मंगलगान करने लगीं। रत्न एवं मोतियों से चौक पुराए गए। उस समय की शिव जी की सुंदरता का हम वर्णन नहीं कर सकते। विष्णु में तथा इंद्र आदि देवता अपने अपने प्रसिद्ध वस्त्रों से भूषित हुए। सवारों के रिसाले, गज समूह तथा घोड़ों के छल बल देखने योग्य एवं प्रशंसा के योग्य थे। शुभ मुहूर्त में शिवजी महाराज बारात सहित चले। नंदी, वीरभद्र, भैरव आदि भी अपने गणों सहित उनके साथ हुए। शिवजी की उस बारात में असंख्य सेना चली। शिवजी ने सर्वप्रथम संसारिक नियम के अनुसार ब्राह्मण के चरणों का ध्यान धर डमरू बजाया। इसके पश्चात वे बारात के साथ चले। ब्रह्मा जी ने कहा, हे नारद, हिमाचल ने भी इस विवाह के लिए अपने भाई बांधव तथा समस्त नदी नद एवं समुद्रों को स्त्रियों सहित निमंत्रण किया और अपने नगर को भली भांति सजाया। अनेक मंदिरों को रत्न आदि से पूर्ण कर भूषित किया गया। अच्छा मंडप छाकर बंदरबान तथा मोतियों की झालरें लटका दी। समस्त निमंत्रण भाई बंधु उनके घर एकत्रित हुए। इस प्रकार वहां एक आश्चर्यजनक सामग्री एकत्रित हुई।
हिमाचल ने अपने दान से सब याचकों को संतुष्ट किया। प्रत्येक ने अपने को सुसज्जित किया तथा अनेक प्रकार के साज सजने लगे। स्त्रियों के समूह ने एकत्रित होकर गिरजा को स्नान कराया। जो जो कुल देवता आदि की पूजा नियत है, वह सब गिरजा से कराई गई। तुमको शिवजी की ओर से देवताओं ने पहले हिमाचल के पास भेजा, जहाँ तुम्हारा बहुत ही आदर सत्कार हुआ। सब रीति रिवाजों के पूरे हो जाने के पश्चात हिमाचल ने पहले अपने पुत्रों को बारात की आगवानी के लिए भेजा तथा स्वयं भी बारात आने की प्रतीक्षा करने लगे। जब बारात निकट पहुँची तो हिमाचल स्वयं अपने समस्त भाई बंधुओं सहित अगवानी के लिए चली। वे बारात की शोभा, असंख्य सेना तथा विचित्र सामग्री देखकर साथियों सहित आश्चर्यचकित हुए। उन्होंने हम सबको झुककर प्रणाम किया तथा बहुत कुछ स्तुति की। तदुपरांत रहने के लिए एक बहुत अच्छा स्थान दिया। ब्रह्मा जी बोले, हे नारद, बारात की उस शोभा का वर्णन किसी प्रकार भी नहीं किया जा सकता। सब बारात बड़ी सज धज के साथ अपने अपने वाहनों पर चढ़कर हिमाचल के घर की ओर चली। बारात को द्वार पर आया हुआ देखकर मैना की इच्छा हुई कि सर्वप्रथम मैं अपने दामाद को देखूँ, उसके पश्चात द्वार चार की रीति पूरी की जाए। यह विचार कर मैना ने तुमको बुलाया तथा अपनी मनोकांक्षा प्रकट की। वह बोली कि तुम जिसको परब्रह्म तथा सर्वश्रेष्ठ कहते थे, उसे देखकर ही सब काम किए जाएँगे। ब्रह्मा जी बोले, हे नारद, जब मैना राज्य के अहंकार से यह अनुचित विचार अपने मन में लाई तथा उसने शिवजी के स्वरूप की परीक्षा करनी चाहिए, तब शिवजी यह जानकर अप्रसन्न हुए। अब मैं ऐसा चरित्र करता हूँ जिससे यह मूर्ख ऐसी बातों को भूल जाए। ऐसा सोचकर शिवजी ने अपना विचार विष्णु को बुलाकर प्रकट किया और कहा, हे विष्णु, तुम और ब्रह्मा हमारे बड़े शुभ चिंतक हो। हम तुमको आदेश देते हैं कि तुम सब पहले अलग अलग अपनी सेना सहित हिमाचल के द्वार पर चलो, हम सबके पश्चात वहाँ आवेंगे। विष्णु जी ने यह सुनकर सबको शिव जी का आदेश सुनाया। उस आदेश के अनुसार ही सब अलग अलग अपनी सेना सहित चले तथा हिमाचल के द्वार में प्रवेश करने लगे। मैना ऐसी धूमधाम से आती हुई बारात को देखकर प्रसन्न हो कहने लगी, वाह वाह, कैसी सुंदर बारात है। उसकी ऐसी दशा हुई कि जिसको देखती तुमसे उसी के विषय में पूछती कि क्या यही गिरजा के पति हैं। पहले जब मैना ने गंधर्व राज वसु को देखा तो तुमसे कहा कि क्या यही शिव हैं? तब तुमने उत्तर दिया, यह तो शिव की सेना के गाने वाले हैं। यह सुनकर मैना बोले कि जिसकी सभा के गाने व नाचने वाले ऐसे हैं, तब वह मुझको कब दिखाई पड़ेगा। फिर मैना ने यक्षों के स्वामी मणिग्रीव को देखा और तुमसे पूछा कि क्या यही शिव हैं? तुमने उत्तर दिया, नहीं। हे नारद, इसी प्रकार मैना ने धर्मराज, सर्प, वरुण, पवन, कुबेर, ईशान, आठों दिक्पाल, रुद्र, इंद्र, चंद्र, बृहस्पति, शुक्र, प्रजापति, सप्तऋषि, ब्रह्मा तथा विष्णु जो एक के पीछे एक आते थे को देखकर प्रसन्न हो तुमसे पूछा, क्या यही शिव हैं? परंतु तुम बराबर यही उत्तर देते रहे कि नहीं, ये शिव नहीं हैं, ये तो शिव भक्त हैं। यह सुनकर मैना अत्यंत प्रसन्न हुई तथा अपने को धन्य समझने लगी। वह समझी कि हमारा कुल कृतार्थ हो गया। इस प्रकार मैना के सब दुख दूर हो गए। ब्रह्मा जी बोले, हे नारद, मैना ने तुम्हारी तथा गिरजा की बहुत प्रशंसा करते हुए तुमसे कहा कि मैंने अब तक शिवजी को नहीं देखा। इतने में शिवजी सम्मुख आ गए। तब तुमने मैना से कहा, यही शिवजी हैं, यही गिरजा के पति हैं, इन्हें अच्छी तरह देखो। मैना ने शिव को अच्छी तरह देखा, परंतु शिव की माया से उसके नेत्र ऐसे हो गए कि उसकी दृष्टि में संदेह उत्पन्न हुआ। उस समय उसको शिवजी का दल ऐसा दिखाई देने लगा जैसे कि वे सभी भूत प्रेत आदि हैं। कई के तो हाथी नहीं थे तथा कई के बहुत से हाथ थे। मैना ऐसा दल देखकर बहुत भयभीत हुई। उस सेना में शिव को बैल पर चढ़े, त्रिनेत्र चंद्रमा तथा मुकुट धारण किए हुए, व्याघ्राम्बर एवं गज चर्म धारण किए, हाथों में डमरू, कपाल, त्रिशूल और सब शस्त्र लिए, कंठ में हलाहल की श्यामता तथा शरीर में सर्प लिपटाए हुए देखा। हे नारद, उस समय तुमने मैना से कहा कि अब तुम इधर उधर क्या देखती हो, शिव का रूप क्यों नहीं देखती? जब मैना ने शिव का ऐसा रूप तथा वैसी सेना देखी तो वे भयभीत होकर अत्यंत दुखी हुई और मूर्छित होकर धरती पर गिर पड़ी। सबको अत्यंत खेद हुआ। सब लोग औषधि आदि का उपचार कर मैना को चेत में लाए। फिर मैना तुमसे बोली, हे नारद, तुमको धिक्कार है, तूने मेरी कन्या का जीवन नष्ट कर दिया। यह अवधूत मेरी लड़की के साथ विवाह करने के लिए भूत प्रेतों की सेना लेकर आया है। मेरा तथा हिमाचल का जन्म वृथा हुआ। सप्त ऋषियों ने भी मेरे साथ धोखा किया है। हे नारद, यह कहकर मैना गिरजा से बोली, हे पुत्री, तुमने वन में जाकर यह क्या काम किया? हंस के स्थान पर कौवा लिया, सूर्य से मतलब ना रखकर जुगनू से मनोरथ चाहा, घी अच्छा ना लगा तथा रेडी के तेल में रुचि हुई। तुमने यज्ञ की भस्म को दूर कर चिता की भस्म लगाई, जो विष्णु तथा अन्य देवताओं को छोड़ शिव के लिए तप किया। तुम्हारे कर्मों को धिक्कार है, तुम्हारे उपदेश, तुम्हारी सखियां एवं तुम्हें भी धिक्कार है।
अब मुझको आनंद कहाँ है? यह सब मेरे कर्मों का ही फल है। मैंने बड़े प्रेम से पुत्री के लिए तप किया था, परंतु ऐसा दुख देने वाला फल तथा ऐसा भयावना स्वरूप मुझको प्राप्त हुआ। यह कहकर मैना बारंबार पृथ्वी पर गिरकर मूर्छित होने लगी। कुछ देर पश्चात मैना को जब चेत हुआ तो गिरजा की ओर से आंखें मूंद कर धिक धिक कहने लगी। वे बोली, मुझे दुख है कि तुम मर ना गई। इस प्रकार इस समय हमारे कुल में बट्टा तो ना लगता। हिमाचल ने भी नारद के वचन पर इतना विश्वास कर बहुत बड़ी मूर्खता की। अब मैं क्या करूं जिससे मेरा यह दुख दूर हो? मैना ऐसे वचन कहती हुई रो रो कर धरती पर गिर पड़ती थी। यह देखकर सब आनंद दुख में परिवर्तित हो गया, परंतु बहुत समझाने के पश्चात सब लोगों ने पुनः आनंद मनाया। बोलो शिव महापुराण की जय, बोलो शिव शंकर भगवान की जय।